अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम पढ़ेंगे applications of electrostatics. Xerography is the example of application of electrostatic.
ये एक लेजेंडरी स्किल है जो
Here is we are studying about the photocopier. Photocopier जो है वो हम सब ने देखा हुआ है।
विश्वास नहीं हो रहा कि
Photocopier में क्या होता है, हम कोई भी डॉक्यूमेंट्स या कोई भी इमेज जो भी वर्ड्स होते हैं या उनको हम कॉपी करवाते हैं। ये फिगर आपको उसकी इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में बताती है कि फ़ोटोकॉपियर की अंदर से स्ट्रक्चर कैसी होती है। सबसे मेन चीज़ है दरमियान में एक ड्रम जो कि एल्यूमिनियम का बना होता है। इसके ऊपर एक कोटिंग की होती है सेलेनियम एलिमेंट की। सेलेनियम एक ऐसा ऐसी मेटल है कि जब इसके ऊपर लाइट पड़ती है तो ये कंडक्टर बन जाता है, लेकिन अगर डार्क में होता है तो फिर ये इंसुलेटर होता है, इसलिए हम इसको फ़ोटो कंडक्टर कहते हैं। इसके ऊपर एक लेंस लेंस नज़र आ रहा है। ये लेंस जो है वो लाइट को फोकस करता है और उसके ऊपर वो पेज है जिसको हमने कॉपी करना होता है। और आपको इसकी लेफ़्ट साइड पे एक लैंप नज़र आ रहा है। लैंप लाइट का सोर्स है, इससे लाइट निकलती है। फ़ोटोकॉपियर के ऊपर जो पेजेस हैं उनके साथ फ़ोटोकॉपियर में जो हमने पेज फ़ोटोकॉपी करने के लिए रखा होता है वो उसके साथ लाइट जो है वो टकराती है और फिर लेंस जो है वो उस लाइट को फोकस करता है और फिर वो ड्रम के ऊपर आती है। ड्रम की साइड पे आपको एक टोनर नज़र आ रहा है। ये टोनर जो होता है इसमें ये एक ब्लैक कलर का पाउडर होता है जिसको हम टोनर डस्ट कहते हैं। जो ड्रम है इसको ये ऑलरेडी इनिशियली जो है वो पॉजिटिवली चार्ज होता है। इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज जो है वो स्प्रिंकल किया किया होता है। जब तक ये डार्क में रहता है यानी अंधेरे में होता है उस वक्त तक जो है वो पॉजिटिव चार्ज जो है वो एज it is इसके ऊपर स्टक हुआ पड़ा रहता है क्योंकि ये कंडक्ट नहीं करता। लेकिन जैसे ही इसके ऊपर लाइट पड़ेगी तो एल्यूमिनियम जो नीचे मेटल है उसमें से इलेक्ट्रॉन जो है वो मूव करेंगे और पॉजिटिव साथ के साथ आके वो स्टक होके उसको न्यूट्रलाइज कर देंगे। अब इसके नीचे आप देखें आपको एक ब्लैंक पेज नज़र आ रहा है। ब्लैंक पेज जो है वो पेज होता है जिसके ऊपर हमने फ़ोटोकॉपी करनी होती है, ये खाली पेज होता है। जब पॉजिटिव चार्ज वाला ड्रम जो है वो रोल करते हुए घूमते हुए नीचे आता है तो जहाँ जहाँ पे लाइट पड़ती है वहाँ वहाँ पे जो है वो न्यूट्रलाइज हो जाता है, यानी वहाँ पे चार्ज पॉजिटिव जो है वो ख़त्म हो जाता है। लेकिन जहाँ जहाँ पे इमेज होता है वहाँ पे डार्क एरिया होता है। डार्क एरिया यानी जो वर्ड्स वगैरह लिखे होते हैं वो डार्क एरिया जो है वहाँ पे positive charge as it is इस ड्रम के ऊपर स्प्रिंकल हुआ होता है। ये टोनर में जो डस्ट होती है इसको नेगेटिव चार्ज दिया होता है, तो वो एरिया जब घूम के इस टोनर के सामने आता है तो नेगेटिव चार्जेस जो हैं वो पॉजिटिव चार्ज को अट्रैक्ट करते हैं, इसलिए यहाँ से डस्ट जो होती है वो उसके साथ स्टिक हो जाती है पॉजिटिव चार्ज के साथ, यानी वर्ड्स जो हैं वो इसके ऊपर लिखे जाते हैं। फिर ये रोल होते हुए जब नीचे आता है तो इसकी जो डस्ट होती है ब्लैक डस्ट वो पेपर के ऊपर गिर जाती है और पेपर जो है वो आगे जाके हीटेड रोलर में से गुजर जाता है। इस तरह मेल्ट होके वो डस्ट जो होती है वो पेज के साथ चिमट जाती है और आगे आपको प्रिंटेड इमेज मिल जाता है। अब हम इसी चीज़ को देखते हैं दोबारा से कि यहाँ पे इन्होंने इसके बारे में क्या बताया हुआ है। This figure illustrates the machine and the copying process is called xerography from Greek word. Xerography जो है वो कहाँ से ड्राइव हुआ है? ग्रीक वर्ड से। Xero means zeros and graphs, zeros mean होता है ड्राई एंड ग्राफ्स मीन होता है writing, drawing. So heart of the machine is a drum which is an aluminium cylinder that is coated with a layer of selenium. Aluminium is an excellent conductor. On the other hand, the selenium is an insulator in the dark and becomes conductor when it is exposed to the light. So it is a photoconductor, यानी सेलेनियम जो है वो फोटोकंडक्टर है। As a result, if a positive charge is sprinkled over the selenium, it will remain there as long as the as long as it remains in dark, यानी जब तक ये डार्क में रहेगा तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज वो रहेगा। If the drum is exposed to the light, अगर हम ड्रम को लाइट में कर दें, the electrons from the aluminium pass through the conducting selenium and neutralize the positive charge. If the drum is exposed to an image of the document, या किसी डॉक्यूमेंट का अगर हमने इमेज लेना हो, that is to be copied, the dark and light areas of the document produce corresponding areas on the drum. तो इसी तरह जो पेज के ऊपर जिसको हमने कॉपी करना होता है उसके डार्क और लाइट एरियाज जो होते हैं वो ड्रम के ऊपर उनका इमेज बन जाता है। The dark areas retain their positive charge but the light areas become conducting, lose their positive charge and become neutral. In this way, the positive charge image of the document remain on the selenium surface. Then special dry black powder called toner is, uh, given in, uh, Given a negative charge and uh, spread over the drum where it sticks the positive charge charged areas. The toner from the drum is transferred to the sheet of the paper. तो जो टोनर होता है ड्रम से वो किसको ट्रांसफ़र हो जाता है? आगे शीट ऑफ पेपर को, on which the document is to be copied. Heated pressure roller, so heat किए हुए रोलर होते हैं, उनमें से जब वो पेज गुजरता है then it melt the toner into and the paper which is also given an excess positive charge to produce the permanent impression on the document. इस तरह डॉक्यूमेंट के ऊपर एक परमानेंट इम्प्रेशन बन जाता है। तो ये है वो प्रोसेस जिससे हम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की ये एक एप्लीकेशन जिससे हम जो है photocopier में अप्लाई करते हैं।
क्या करें? ब्लैक शैडोज हमसे माइंड की भी ले गए।
सच कहूँ तो वो इसको बुरे काम में यूज करेंगे।
हम ये नहीं होने देंगे, चाहे जो हो जाए। हमें उसे वापस लाना होगा। हाँ?